Hello everyone, my name is Ritu Gupta. Welcome to my channel Sangini. Holi पास आ रही है तो सभी लोगों के दिमाग में एक चीज़ रहती है कि होली खेलेंगे होली खेलेंगे तो हमारी स्किन ख़राब हो जाएगी, हमारे हेयर ख़राब हो जाएँगे। होली खेलने से तो हम बच नहीं सकते हैं, बट हम उन रंगों से, उन रंगों के जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं, हम उनको किस तरीके से कम कर सकते हैं, ये तो हम कम कर ही सकते हैं ना। तो बस आज जो मेरा टॉपिक है वो होली को लेके है कि होली में जो हमारी स्किन, होली खेलने के बाद जब हमारी स्किन इतनी ख़राब हो जाती है तो हम उसको रिपेयर कैसे करें, और होली खेलने से पहले और होली खेलने के बाद हमें किन किन चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए और क्या क्या चीज़ें हमें यूज़ करनी चाहिए। बस मैं उन्हीं चीज़ों को बताने के लिए एक छोटा सा वीडियो बना रही हूँ और जो चीज़ें मैं यूज़ कर रही हूँ वो आप लोग भी बिल्कुल यूज़ करके बिल्कुल बिंदास होके होली खेलें और पूरा होली को एंजॉय करें। तो सबसे पहले तो आ, मैं आपको बताऊंगी कि हमारी बॉडी पार्ट्स की मैं बात करूं जिसमें हमारे नेल्स एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है। होली खेलते समय क्या होता है कि हम अपने नेल्स में, होली खेलने के बाद जब हमारे नेल्स में जो रंग भरता है वो बहुत ही ख़राब लगता है और वो वो नेल्स पे किसी लायक नहीं रहते हैं। तो मैं आप लोगों से बोलूँगी कि आप लोग आप लोगों ने अगर एक्सटेंशन नेल लगाए हुए हैं तो आप उनको रिमूव कर दें और उनको छोटा कर दें, और अगर आपके एक्चुअल हेयर एक्चुअल नेल्स अगर बड़े हैं तो आप उसमें एक अपने नेल्स को सेफ रखने के लिए थोड़ा सा हल्का छोटा कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि आप उसमें एक बेस कोट लगाएं। होली खेलने से पहले क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी है वो मैं बता रही हूँ कि जब आप होली खेलने जा रहे हो तो आपने नेल्स को किस तरीके से प्रोटेक्ट करें। अपने नेल्स में आप टॉप कोट, बेस कोट लगाएं पहले, उसके बाद एक डार्क कलर का नेल पेंट लगाएं जिसमें आपके दो से तीन कोट होना ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद अगर आपके नेल्स बड़े हैं तो आप इस नेल्स के अंदर भी अपने नेल पेंट का यूज़ कर सकते हो। उसके बाद कभी कभी क्या होता है कि हमारे नेल्स में तो रंग नहीं रहता है, बट हमारे जो ये क्यूटिकल्स हैं, जो ये नेल्स की चारों तरफ हैं, ये बहुत गंदे दिखते हैं रंग खेलने के बाद। तो आप उसमें भी कर सकते हो कि आप इसमें वैसलीन का यूज़ करें। कभी कभी क्या होता है ये एजेस, ये जो ये डेप्थ जहाँ पे होती है फिंगर्स के बीच में बहुत गंदे तरीके से कलर भर जाता है, तो उसको कैसे करें, तो आप उसमें भी अच्छे से एक वैसलीन का यूज़ कर सकते हो। ये वैसलीन है, इसका यूज़ कर सकते हो और अपने क्यूटिकल के चारों तरफ और यहाँ अच्छे से इसको यूज़ कर लेंगे। तो ये तो आपके आ, हाथ हाथ और आपके नेल्स को किस तरीके से प्रोटेक्ट करना वो मैंने बताया है। अब आया आपका हेयर।
मैंने देखा है होली खेलने के बाद जो बालों की कंडीशन होती है वो इतनी ज़्यादा खतरनाक होती है कि मैं बता नहीं सकती हूँ। बाल इतने रफ एंड जूट जैसे फील होते हैं, एकदम गंदे वाले, क्योंकि रंगों का जो केमिकल होता है वो आपके बालों को बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। तो आप अपने हेयर्स को किस तरीके से बचा सकें? होली खेलने से पहले आपको क्या करना है, अपने हेयर्स में बाई रूट्स अच्छे से उसे कोकोनट ऑयल अच्छे से अप्लाई करिए। Roots, mid of length and end, इनको अच्छे से अच्छी क्वांटिटी में लेके कोकोनट ऑयल को यूज़ करिए, जिससे कि और अच्छे से मसाज देके इनको एक बढ़िया सा बंद बना लें या फिर एक अच्छा सा एक चोटी बना लें। ओपन बाल नहीं रखना है। ओपन बाल इसलिए नहीं रखना है क्योंकि जब आप होली खेल रहे हैं, होली के जोश में इतने लोग जोश में होते हैं कि वो कहीं बाल पकड़ रहे हैं, बाल उलझ रहे हैं, बाल टूट रहे हैं, तो वो सब चीज़ें नहीं समझ आती हैं। तो अपने बालों को अच्छे से टाई कर लें या फिर बंद बना लें या अच्छा सा चोटी बना लें, क्योंकि अब आजकल तो लोगों को पिक्स भी खींचना है, पिक्स में सुंदर भी दिखना है और पिक्स को अपलोड भी करना है, तो उसका भी बहुत ध्यान रखना है। तो आप एक अच्छा सा स्टाइलिश सा बंद बना सकते हो, टाइट बंद या फिर टाइट चोटी कर सकते हो। ठीक है, अब आपकी, अब मैं बात करती हूँ आपकी बॉडी पार्ट्स की, आपकी पूरी बॉडी की, क्योंकि जब आप होली खेलते हो तो लोग पानी से होली खेलते हैं और रंग भी डालते हैं, सारे कलर्स उसमें होते हैं, सारे केमिकल उसमें होते हैं, ऊपर से उसमें पानी डाल देते हैं और बाकी का जो रहा बचा धूप है, धूप आपकी बॉडी को अच्छे से लग रही है, मतलब पूरी पूरी व्यवस्था है आपकी बॉडी को ख़राब करने की। तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आप करेंगे कोकोनट ऑयल और कैस्टर ऑयल। आप इन दोनों की क्वांटिटी आधी आधी मिला लेंगे। अपनी एक बाउल लीजिए, उसमें आधा आधा कैस्टर ऑयल और आपका कोकोनट ऑयल को दोनों को क्वांटिटी में आधी आधी क्वांटिटी में मिला लिया। उसके बाद क्योंकि कोकोनट ऑयल के साथ हम कैस्टर ऑयल इसलिए मिक्स कर रहे हैं क्योंकि उसका मॉइस्चर लेवल बहुत अच्छा होता है और थोड़ा थिक होता है। जब आप अपनी बॉडी में लगाओगे तो बॉडी में बहुत अच्छे से स्प्रेड होता है और चिपक जाता है, मतलब अच्छे से चिपक जाता है। जब आपके ऊपर कोई कलर लगेगा या फिर कोई भी केमिकल आपके ऊपर आएगा तो वो वहीं पे उसको रोक देगा। ठीक है, तो आप अपनी बॉडी में अच्छी तरह से, और एक बात और ध्यान रखिए, जहाँ पे आपके बॉडी में गहराई होती है, जो पार्ट्स में गहराई होती है, आप वहाँ पे अच्छे से ये ऑयल का यूज़ करें। क्योंकि जैसे आपका एल्बो हुआ, नीज हुआ, आपके आर्म्स हुए, उसमें क्या होता है, कलर बहुत डिपॉजिट हो जाता है, बहुत भर जाता है, वो काफ़ी टाइम बाद वो कलर निकलता है, कान के अंदर होता है ये साइड्स में, तो यहाँ पे जब कलर लग जाता है एक बार तो ये बहुत टाइम बाद जाता है। तो आप इन एरिया पे अच्छे से वर्क करें और अच्छे से इनमें वो जो अपने आपने मिक्स किया हुआ ऑयल है उसको अच्छे से आप उसमें पूरी बॉडी में अच्छे से लगा लें।
और आपको एक बात मैं बताऊँ कि आप पीठ में ज़रूर लाएँ, क्योंकि बैक में जनरली क्या होता है कि वो कलर बहुत टाइम बाद जाता है। फेस का निकल जाता है, हाथ का सब जगह का निकल जाता है, पर बैक का कलर बहुत मुश्किल से निकलता था। बैक में भी बहुत अच्छे से ऑयल लगवाएँ, है ना? और एक चीज़ और भी कर सकते हो आप, बैक में आप कोशिश करिए, सॉरी, आप कोशिश करिए कि आप फुल कपड़े पहने, मतलब ज़्यादा ओपन कपड़े नहीं पहने। आप पूरी कोशिश करिए कि आप फुल जो भी आप ड्रेस पहन रहे हो वो फुल वेयर करें, तो जिससे कि आपका सन से भी आप बचोगे, कलर से भी आप बचोगे। और अब आपका बात मैं करूँ तो आपकी स्किन का, आपके फेस का, वो सबसे इम्पोर्टेंट होता है। लोगों को लगता है कि सबसे इम्पोर्टेंट मेरा फेस है, और कलर के दुष्परिणाम इतने खतरनाक होते हैं कि जब आप कलर यूज़ करने के बाद जब आप उसको रिमूव करते हो तो कहीं-कहीं लोगों का फेस कट जाता है और कहीं-कहीं चिकत्ते आ जाते हैं फेस में, मतलब डेड स्किन, एकदम से स्किन ड्राई और बहुत अजीब सा खतरनाक टाइप का फेस हो जाता है। ठीक है, तो वो बहुत ही हॉरिबल लगता है। फिर आपके घर में गेस्ट भी आ रहे हैं होली मिलने, तो आप उनके सामने नहीं आ पा रहे हो, तो वो थोड़ा सा एम्बेरसिंग लगता है। तो आप उसके लिए अच्छे से प्रोटेक्शन करें, अपने फेस को किस तरीके से प्रोटेक्ट करना मैं बताती हूँ आपको। और मैं अब आपके फेस की बात कर रही हूँ, तो फेस में आप सबसे पहले बहुत इम्पॉर्टेंट है, आप अपने फेस में जब भी आप होली खेलने जा रहे हैं तो होली खेलने से पहले आप अपने फेस पे एस पी एफ सनस्क्रीन का ज़रूर यूज़ करें, जिसका कम से कम थर्टी उसका एस पी एफ होना चाहिए। ये लगाना मत भूलिएगा। आप चाहें तो पूरी बॉडी में भी लगा सकते हो। पहले आपने पूरी बॉडी में सनस्क्रीन लगा लिया और फिर आपने उसके ऊपर ऑयल लगा लिया। वैसे ही आपको फेस पे करना है, आपको फेस पे और ये नेक एरिया पे आपको पूरे में सनस्क्रीन ज़रूर लगाना है। सनस्क्रीन बहुत ज़रूरी है क्योंकि सबसे ज़्यादा टैन आपका फेस होता है, ठीक है। उसके बाद आपने सनस्क्रीन लगाया और आपको फेस पे ऑलिव ऑयल लगाना है। ऑलिव ऑयल का मॉइस्चर लेवल बहुत स्ट्रांग होता है और वो पानी, अगर हम पानी से भी होली खेल रहे हैं या पानी भी अपनी बॉडी पे डाल रहे हैं, फेस पे डाल रहे हैं, तो वो उसको रुकने नहीं देता है, वो तुरंत उसको निकाल देता है। तो आप अपने फेस पे ऑलिव ऑयल लगा सकते हैं और ऑलिव ऑयल लगाने से पहले एस पी एफ लगाना मत भूलिए, सनस्क्रीन लगाना मत भूलिए। और उसके बाद आप अपने होंठ की किस तरीके से केयर करेंगे, आप होंठ में वैसलीन ज़रूर लगाएं या लिप बाम लगाएं या वैसलीन लगाएं। उसके बाद आप चाहें तो एक जो लिपस्टिक आती है, डार्क लिपस्टिक आती है जो स्टिक रहती है, जल्दी रिमूव नहीं होती है, आप वो अप्लाई कर सकते हो अपने लिप्स में, लिप्स को सेव करने के लिए वैसलीन के बाद। तो उससे क्या होगा, आपका जो ये एरिया है ये सेफ रहेगा, क्योंकि जनरली लोगों का ये एरिया बहुत ड्राई हो जाता है और कटने तक लगते हैं, ब्लड तक आ जाता है लोगों का, तो वो उससे, वो कलर से आपको वो सेफ रहेगा। ये तो मैंने बता दिया कि आपको होली खेलने से पहले आपको क्या-क्या यूज करना है, किस तरीके से अपनी तैयारियां करनी है। और अब मैं बताने जा रही हूँ कि होली खेलने के बाद आपको क्या करना है, क्योंकि वो ज़्यादा ज़रूरी है। होली खेलने के बाद आपका कलर कहाँ कहाँ लगा है और कितना रिमूव हुआ है, और रिमूव करने के बाद आपकी स्किन कितनी डैमेज हुई है, आपके हेयर कितने डैमेज हुए हैं, नेल्स कितने डैमेज हुए हैं, उन सबको, उन सबको हम केयर कैसे करें वो मैं बता रही हूँ कि होली खेलने के बाद आपको क्या-क्या करना है। तो सबसे पहले मैं अपने नेल्स की बात कर रही हूँ। अगर मेरे नेल्स में जो मैंने बताया था आपने किया हुआ है, उसके उस जब हम होली खेल लेंगे तो हम ये करेंगे, अपने नेल्स को नेल रिमूवर से अपनी जो नेल पेंट लगी हुई है वो हम उसको रिमूव कर देंगे। उसके बाद इसके क्यूटिकल्स को भी अच्छी तरीके से कोकोनट ऑयल लगा के इसमें मसाज देंगे। बट अगर आपने वैसलीन लगाया होगा तो आप बिलीव मानिए आपके जो क्यूटिकल्स हैं वो बिल्कुल भी नहीं भरेंगे, वो आपके क्लीन ही दिखेंगे जब आप रिमूव कर देंगे। उसके बाद आपने कोकोनट ऑयल लगाया या फिर आप बादाम का तेल भी लगा के आप इनको मसाज करके छोड़ सकते हैं और अपना कोई भी लाइट कलर का नेल पेंट उसमें लगा सकते हैं। तो ये आपके नेल पेंट नेल्स की केयर हो गई। और अब मैं आपकी हेयर की बात करती हूँ। तो हेयर में आपको क्या-क्या करना है, क्योंकि हेयर का केयर करना बहुत ज़रूरी है। आ, मैंने भी कई बार होली खेली है। होली खेलने के बाद जो मेरे बालों का हाल होता है, ऐसा लगता है आधे बाल तो मेरे निकल गए हैं और उसके बाद जो बचे हुए हैं वो अगर मैंने यूं खड़े कर दिए तो वो यूं ही खड़े हुए हैं, <laughs> इतने झूठ जैसे बाल हो जाते हैं। तो ठीक है ना, तो वो बाल बड़े हॉरिबल लगते हैं। उन बालों को किस तरीके से केयर करें तो मैं बताती हूँ। उसके एक सॉफ्ट सा पैक है, आप अपने नहाते समय ही 20 मिनट के लिए आप उसको लगा के छोड़ना है। तो जो मैं बता रही हूँ आपको क्या क्या लगाना है। एक मैंने बाउल लिया और बाउल में मैं दो चम्मच के करीब मैं उसमें, या अपने हेयर के अकॉर्डिंग आप दही उसमें ले सकते हो। मैं ये नहीं बोलूँगी कि दो चम्मच, मैं तो आपको बता रही हूँ, तो आप उस तरीके की क्वांटिटी इसमें रख सकते हो। तो मैंने ये दही लिया, दो चम्मच के करीब मैंने इसमें दही ले लिया, क्योंकि मेरे बाल बहुत लंबे नहीं हैं तो मैंने थोड़ा सा दही ले लिया। उसके बाद कुछ ड्रॉप मैंने नींबू के डाल दिए, क्योंकि नींबू बालों को तुरंत ही रिपेयर करता है और कोई भी केमिकल होता है तो उसको तुरंत ही काटता है, ठीक है। तो मैंने नींबू और दही इसमें मिक्स कर लिया और अब मैं इसमें थोड़ा सा कोकोनट ऑयल भी डालूंगी, थोड़ा कोकोनट ऑयल डाल दूंगी जिससे कि बाल हमारे मॉइस्चराइज्ड रहें। लगभग हाफ चम्मच के करीब हमने इसमें कोकोनट डाल दिया और इसको अच्छे से हम मिला लेंगे।
इसको अच्छे से मिला लिया और उसके बाद थोड़ा सा इसमें हनी डाल दिया। और आपको मैं बता दूँ, मैं हनी का बहुत यूज़ करती हूँ, चाहे वो मेरी स्किन हो, चाहे वो मेरा हेयर हो, इनफैक्ट मैं बॉडी में भी हनी का यूज़ करती हूँ। मुझे हनी का यूज़ बहुत अच्छा लगता है अपनी स्किन के लिए और अपने हेयर के लिए तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं सारे जितने भी पैक बनाती हूँ, चाहे वो मेरा स्किन हो, चाहे वो मेरा हेयर हो, मैं उसमें हनी का यूज़ ज़रूर करती हूँ, ठीक है? तो मैं इसमें थोड़ा सा वन, लगभग हाफ़ चम्मच के करीब मैंने इसमें हनी डाल दिया। हनी डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये लगभग देखिए एक बहुत ही मॉइस्चराइज, बहुत ही प्यारा एक पैक बन गया। और एक बात बता दूँ, जब भी आप इसको अपना हेयर में लगाओगे then by roots and by length लगाने के बाद इसको शावर कैप से ढकना मत भूलिएगा, मतलब उसको कैप ज़रूर लगाइएगा जिससे कि आपका जो ये पैक है ड्राई ना हो और जो भी इसके गुण है वो इसके अंदर ही रहें। और 20 मिनट तक आप सिर्फ़ यूज़ करिए, 20 मिनट के बाद आप इसको निकाल के then water rinse आप कर सकते हो, पानी से वॉश कर सकते हो। पर जब आप ये पैक लगाएँ उससे पहले आपको ज़रूरी है कि आप कम से कम दो बार शैम्पू ज़रूर करें। दो बार शैम्पू करने के बाद आप इसको पैक लगाएँगे, ये पूरा कंडीशनिंग का काम करेगा। जो मैं बता रही हूँ झूठ जैसे बाल है, ये उनको तुरंत की तुरंत रिपेयर कर देगा। तो ये आपको करना है, सिर्फ़ 20 मिनट रखना है, ठीक है। 20 मिनट रखने के बाद आप इसको वॉश कर सकते हो और देखिए आपके बाल चमकते चमकते दमकते दमकते दिखाई देंगे, <laughs> ठीक है। अब मैं बात करती हूँ अपनी पूरी बॉडी की कि मैं बॉडी में क्या ऐसा लगाऊँ जिससे कि हमारी बॉडी तुरंत की तुरंत मॉइस्चराइज लगने लगे और ऐसा फील ना हो कि मेरी स्किन बहुत ड्राई हो रही है, क्योंकि मैंने सोप और साबुन ये सब चीज़ें लगा के अपने बॉडी को एकदम से बॉडी की बाट लगा दी है, ठीक है ना। Body ubtan में क्या क्या लगाऊँगी वो मैं बता रही हूँ आपको। मैं बता दूँ ये Body ubtan ऐसा है जो मैं सालों से लगाती चली आ रही हूँ। मेरी जब मैं अपने घर में थी तो मेरी मम्मी बना के मुझे दिया करती थी। होली खेलने के बाद हम देसी उपटन बनाते थे और सच में देसी उपटन बहुत कारगर है। आप मार्केट का कितना भी ले आइए बट देसी उपटन का बात ही अलग है। अब मैं अपने बच्चों को देती हूँ बना के कि जब वो होली खेल के आते हैं, मेरी मम्मी ने मुझे दिया, अब मैं अपने बच्चों को देती हूँ कि बेटा इससे अपनी बॉडी को क्लीन करो। और अपनी बॉडी को आप माइल्ड चीज़ से ही यूज़ करिए, चाहे वो आपका हेयर हो, हेयर में भी बहुत माइल्ड शैम्पू यूज़ करना है, और चाहे वो आपकी बॉडी हो तो बॉडी में मैं पूरी कोशिश में आपसे एक बात और बोलूँगी कि आप अपनी बॉडी में कोई सोप मत लगाइए। लगाना है तो आप उपटन से ही इसे जितना भी कलर जाता है उतना उससे उपटन से ही निकालिए। और माइल्ड सा अगर चाहें तो आप माइल्ड सा एक जो होता है लिक्विड सोप वो आप यूज़ कर सकते हो, शावर जेल टाइप का जो होता है वो आप यूज़ कर सकते हो। तो फिलहाल मैं अभी पैक जो बनाने जा रही हूँ उपटन पैक, उसमें मुझे क्या क्या मिलाया है वो मैं आपको बताती हूँ।
मैंने इसमें आटा जो एक नॉर्मल गेहूँ का आटा आटा होता है, वही मैंने इसमें मिलाया है। आप अपनी बॉडी के हिसाब से बनाइए। मैं आपको बता रही हूँ तो मैं अभी थोड़ा सा ही उपटन बना रही हूँ तो मैं आपको बताने के लिए जब आप बनाएँ तो आप अपनी बॉडी के हिसाब से बनाएँ कि आपके कितने लोगों को यूज़ करना है, आप उस तरीके से बना सकते हो, ठीक है? तो मैंने अभी एक चम्मच केवल आटा लिया है, गेहूँ का आटा लिया है, और उसमें मैंने लगभग, देखिए वन फोर्थ करीब मैंने हल्दी ले ली उसमें। हल्दी ज़रूर डालिए, हल्दी के अपने कुछ अलग गुण होते हैं। सबसे बड़ा गुण तो ये होता है कि जब आप होली खेल रहे हैं, छीना झपटी हो रही है, कलर मत लगाओ, कलर लगाओ, उसमें क्या होता है कि इधर चोट आ रही उधर चोट आ रही तो ये सबको प्रोटेक्ट करता है, ठीक है? तो हल्दी ज़रूर लगाओ। और उसमें मैंने थोड़ी सी मलाई डाली हुई है। मलाई डालने के बाद मैंने उसमें ऑयल भी डाला हुआ है। ऑयल ज़्यादा नहीं डाला है, ऑयल थोड़ा सा ही डाला है, क्योंकि मैंने जब इसमें मलाई डाली है तो इसमें ऑयल का कोई ऐसा वो नहीं है, बट थोड़ा सा ऑयल डालना ज़रूरी है। ऑयल डालने के बाद मैंने इसमें जो दही था वो मैं लगभग दो चम्मच दही डालूँगी इसमें। दही से क्या होगा, जो हमारी बॉडी में टैनिंग हुई होगी या हमारी बॉडी में जितनी भी केमिकल लगा होगा, वो दही बहुत अच्छे से हमारी हमारी बॉडी को रिपेयर करेगा। तो ये लगभग हमने दो चम्मच जितना आपका आटा होगा उससे आपका तीन गुना ज़्यादा लिक्विड प्रोडक्ट होगा। जिसमें हम जैसे मैंने एक चम्मच आटा डाला है तो मैं तीन चम्मच के करीब इसमें दही डालूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और आपको लग रहा है तो आप थोड़ा सा इसमें पानी भी डाल सकते हो, ऐसी, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसमें पानी भी डाल सकते हो। और आप यकीन मानिए ये बहुत ही अच्छा एक उपटन है, बहुत ही अच्छा उपटन है। आप होली नहीं, आप वैसे भी ये उपटन यूज़ कर सकते हो। और जब भी हमारी कोई ब्राइडल होती है तो मैं ब्राइडल को भी यही उपटन बताती हूँ, क्योंकि जनरली क्या होता है, कभी-कभी बेसन लोगों को सूट नहीं करता है। मैंने काफ़ी देखा है, मैंने अपने सैलून में ही काफ़ी लोगों को देखा है जो बोलते हैं कि मैम मुझे बेसन सूट नहीं करता है, पर आटा ऐसा है कि आटा सबको सूट करता है, ठीक है। तो इसमें हमने बहुत ही एक प्यारा सॉफ्ट सा उपटन बना लिया है। इनफैक्ट मैं तो अपने बच्चों को, मेरे बच्चे काफ़ी बड़े बड़े हो गए, तब तक तो मैं उन बच्चों को उपटन, यही सेम उपटन मैं बच्चों को बॉडी में लगवाती थी। तो ये मेरे जो बड़ा पसंद उपटन है और ये बहुत ही अच्छा उपटन है। जब आप यूज़ करेंगे तो आपको खुद समझ में आएगा कि ये सच में अच्छा उपटन है। आपने लगा लिया, अब आपको इसको अप्लाई कैसे करना है, आपने इसको लिया और अपने जहाँ पे भी आपको अप्लाई करना है आपने अच्छे से उसको लगा लिया और दो से तीन मिनट आप इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद आप मसाज करके इस तरीके से रबिंग करके निकालिए। तो आप देखिए जितनी भी आपकी बॉडी में जितना भी कलर होगा, बल्कि कलर के साथ साथ आपकी बॉडी में जितनी गंदगी होगी वो सारी <laughs> इससे रिमूव हो जाएगी। ये बहुत ही माइंड ब्लोइंग ubtan है, ठीक है? तो आपने ये उपटन लगा के यूज़ कर लिया। तो अब हमारी नेल्स, हेयर, स्किन और हमारी बॉडी, हमने सारी चीज़ों को कवर कर दिया। आपको किस किस तरीके से यूज़ करना है वो मैंने बताया है आपको, और आप सारे ऐसे ही यूज़ करिए जैसे मैंने आपको बताया है। आप देखिए, आप होली को बहुत अच्छे से एंजॉय कर सकोगे, बहुत ही अच्छे से एंजॉय कर सकोगे। मैं बोलूँगी कि आप अच्छे से एंजॉय करिए और अच्छे से होली खेलिए, क्योंकि बुरा ना मानो होली है, उसमें आप किसी को कुछ बोल नहीं सकते हो कि मुझे रंग मत लगाओ, मुझे यहाँ मत लगाओ। अच्छे से सरेंडर हो जाइए और कायदे से रंग लगवा लीजिए। और ये था मेरा छोटा सा वीडियो होली को लेके, और होली को किस तरीके से आपको एंजॉय करना वो मैंने बता ही दिया, आपको खुल के एंजॉय करिए त्योहार को। और आप मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए और मुझे बताइए कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा और आपने क्या, मैंने ये सब जो बातें बताई हैं क्या आपने यूज़ किया, और अगर यूज़ किया तो आपको कैसा लगा, ठीक है। और इसी तरीके से आप लोग मुझे प्यार करते रहिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you so much और सभी लोगों को Happy Holi.